हाँ भाई किसमत चाहे जैसी भी हो मगर युजवेंज चाहल जैसी नहीं हो क्या युजवेंज चाहल सबसे अनलकी प्लेयर अनलकी क्रिकेटर क्योंकि भाई इस बंदे के बार बार चीज़े हाथ आती है पर मोह नहीं लगती मतलब कि इसी साल देख लो पूरा भड़कम निकल सब्सक्राइब गया है कि इसोटेफ निकल गए समी फाइनल तक आगΓ इलिया लेकिन इस बंदे का भी फ्लेंग उलेंग में पर तो bardzo जगय नहीं मिली यह बंतलब कि इस बंदे के साथ अर बार 2019 से बंदे ने आकरी वर्ल्लकप के अंतर मितलब कि फ्लेंगğin लेंग के उनध तो विड़कप में भी इसके साथ बार बार होती 2019 के अदर इंडिया समी-फाइनल तक फोची थी निजीलेंड ने रहा था उस साथ अच्छा पर्फॉमेंस था हाला कि हड़ साल इनका पर्फॉमेंस था लेकिन वर्ड कप के अंदर इनको कभी स्वोर्ट में मिलता तो कभी प् जिए और उसके बाद में RCB ने भी 2021 के अंदर 2022 के अंदर जब उनको नई टीम बना ती थी तो 2021 के अंदर उनको रिलीस कर दिया गें बिना बताये RCB से निखाल दिया गें लग्यार्ट की आपड़े तो उन्होंने मतलब की ऐसे आंकडे जिस ऐसे किसी खिलाडी के ऐसे किसी स्वामी जैसे मतलब की ऐसे खोखार ग्राउंड के उपर उनके इतने ज्यादा विकेट ऐसे हर किसी के नाम होते नहीं हो किसी के मतलब की कोई ऐसा कर नहीं पाता लेकिन उन्होंने ऐसा का नमा कर रहा है चिन्ना स्वामी पर उनको आर्शली से निखाल लिया गिया अब दे देखना 23 उडी वर्लकप के अंदर जो इंडिया के अंदर होना था इंडिया का वन ओफ देश्क यूर्लक फिन एंदर के नियुन की पूरा विल्ड कुब निकल गया समीफाइनल तक आ गई इंडिया के सामने सप्ता लेकिन एक मैच के अंदर मौका नहीं दिया गया इस बंदा को देख लो मतलब कि इस इतना जादा लंबा वक्त हर बार हाथ आता है पर मुह नहीं लगता मतलब कि one of the luckiest प्लेयर जो है उस्वेंट जायल हो चुक है मतलब कि इंडिया के लिए मतलब कि बहुत पास तक आते लेक मतलब कि इस साल भी इनको लिया गया था लेकिन इनकी जगे अक्षर पटेल उस्वेंट रिचायल की जगे कुलबी प्याद हो और कॉन रमीद इस जड़ेजा को खिला ले गया इनको मोका नहीं लेकिन मेरे साब से लगता है और तो और यह तो चलो ठीक है लेकिन अब जो ज ह्किन खील यह में गए इसको समझ में नहीं आता वही सिलेक्टर क्या अठर किसलेक्टर क्या सोचझ कईलाव कि करता है घंसको समझ में नहीं लेक्ण सब्सक्राइब करिसे हुए ज eerste सबसे अनलगकी प्लेए रिच्या वीडियो पसлен करहें लाए तो लिए बम हैं आको यह सो